नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। UPPSC RO/ARO 2023 के लिए हम लोग टॉप थाउजेंड क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ है। थर्टी फाइव सेट्स हम लोग सॉल्व कर चुके हैं और डेली ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आज उसी को कंटिन्यू करेंगे। आज मैंने फिफ्थ फुल लेंथ टेस्ट लिया है इसमें, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, वनों पर बढ़ते हुए ब्रिटिश नियंत्रण के संदर्भ में कौन सा या फिर कौन से कथन सही हैं? तो पहला स्टेटमेंट देखिए, चेचू आदिवासियों ने 1920 के दशक में आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले से वन सत्याग्रह शुरू किया था। सेकंड स्टेटमेंट है, खरवार आदिवासियों ने 1930 के दशक में बिहार के पलामू क्षेत्र से वन सत्याग्रह की शुरुआत की थी। बताना है कौन से स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट हैं। ऑप्शन के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों ही स्टेटमेंट आपको करेक्ट दिए गए हैं। सेकंड क्वेश्चन उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलों से है। दो लिस्ट दी गई हैं, इनको मैच करना है। पहली लिस्ट में देखिए झील दी गई है और दूसरी लिस्ट में दिया गया है उनका लोकेशन। तो सबसे पहले लिस्ट फर्स्ट देखिए, इसमें सेखा झील है, चित्तौरा झील है, सुरहाताल झील है और फुलहर झील है। ये सारी झील यूपी में स्थित हैं। अब इनका लोकेशन देखिए, बहराइच, अलीगढ़, पीलीभीत और बलिया दिया गया है। तो एक एक करके हम सारी रिवर्स देखेंगे, आप अपना ऑप्शन देख लीजिए क्या राइट है। तो सबसे पहले बात करेंगे सेखा झील, ये है अलीगढ़ में, ए का हो जाएगा टू। चित्तौरा झील है बहराइच में, ऑप्शन वन। सुरहाताल झील है बलिया में, सी का हो जाएगा फोर। और फुलहर झील है पीलीभीत में, कहाँ है? पीलीभीत में, और यहीं से गोमती नदी का उद्गम होता है। यहाँ पर अब देखेंगे हो जाएगा option D, two one four three, option D right होगा। थर्ड क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक कथन है और दूसरा उसका कारण है, और बताना है कौन सा उत्तर सही होगा। कथन है, वर्ष 1742 में डुप्ले की फ्रांसीसी गवर्नर के रूप में नियुक्ति की गई थी। इसका कारण है क्योंकि 1742 के बाद फ्रांसीसियों ने साम्राज्यवाद के विस्तार के रूप में अपना लक्ष्य निर्धारित किया था। बताना है इसका कौन सा उत्तर सही होगा। यहाँ देखिए ऑप्शन सी राइट होगा। जो कथन दिया गया है वो भी सही है और कारण भी सही है, और कारण कथन की पूरी तरह से व्याख्या भी करता है। 1742 के पहले तक जो फ्रांसीसी थे ये अपने आप को व्यापार तक ही सीमित रख रहे थे, लेकिन 1742 के बाद ये साम्राज्यवाद के विस्तार के रूप में अपना लक्ष्य निर्धारित कर रहे थे और 1742 में ही डुप्ले की फ्रांसीसी गवर्नर के रूप में नियुक्ति की गई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट होगा।
फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदुस्तानी राग शीतकालीन ऋतु में सायंकाल में गाया जाता है? भैरव राग, हिंडोल राग, दीपक राग या फिर श्री राग? और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, श्री राग। ये शीतकाल में सायंकाल में गाया जाता है। भैरव राग भोर के समय गाया जाता है और ये ऋतु कोई भी हो सकती है। हिंडोल राग प्रातः काल में गाया जाता है वसंत ऋतु में, और दीपक राग रात में गाया जाता है ग्रीष्मकाल की ऋतु में, और श्री राग मैंने बताया सायंकाल में, शीतकाल में। तो ऑप्शन डी राइट हो गया। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, सत्तावनवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के अंतर्गत चार पूर्वोत्तर राज्यों की विधानसभाओं में अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटें आरक्षित की गई थीं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उनमें से नहीं है? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम या फिर मणिपुर। और इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसमें मणिपुर नहीं था। बाकी अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और इसमें मिजोरम, इन सभी में आ, सीटें आरक्षित की गई थी एसटी कैटेगरी के लिए। तो ये आपको याद रखना है, ये रिजर्व की गई थी सीटें। और इसके अलावा नागालैंड में भी। तो आपको क्या-क्या नाम याद रखने हैं, कौन-कौन से राज्य याद रखने हैं, देख लीजिए, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में। सिक्स्थ क्वेश्चन है, डचों द्वारा खोले गए कारखानों के संदर्भ में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर का चयन करना है। तो सूची एक में देखिए पुलिकट है, सूरत है, चिनसुरा है और कोचीन है। दूसरी तरफ 1609 है, सोलह सौ तिरपन है, 1616 और सोलह सौ तिरसठ ईस्वी दी गई है। तो आपको डचों द्वारा खोले गए कारखाने याद रखने हैं, उनका समय भी यहाँ पर पूछ लिया गया है। तो देखिए पुलिकट 1609 में यहाँ पर कारखाना खोला गया और सूरत में 1616 में, चिनसुरा में सोलह सौ तिरपन और कोचीन में सोलह सौ तिरसठ याद रखना है। यहाँ पर ऑप्शन राइट हो जाएगा A, one three two four, one three two four. Seventh question है, फ्रेस्को शब्द से आप क्या समझते हैं? यह एक प्रकार की स्थानांतरणी खेती है, या एक प्रकार की चित्रकला शैली है, एक प्रकार का उपजाऊ क्षेत्र है, या फिर एक प्रकार की वास्तुकला है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह एक प्रकार की चित्रकला शैली। फ्रेस्को जो है ये भित्ति चित्रकला की एक तकनीक होती है जो ताज़ा या फिर गीली मिट्टी पर प्लास्टर करके की जाती है और यह इतालवी पुनर्जागरण चित्रकला से इससे निकटता से संबंधित है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो गया। एट्थ क्वेश्चन है, गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी और कार्यकारी कार्यों को पहली बार किस चार्टर अधिनियम ने अलग किया था? सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर अधिनियम, 1813 का चार्टर अधिनियम, 1833 का या फिर अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अठारह तिरपन का जो चार्टर अधिनियम आता है, इसमें गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी और कार्यकारी जो कार्य होते हैं इनको सेपरेट कर दिया गया था, अलग कर दिया गया था। नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने Indian women from Parda to modernity नामक पुस्तक लिखी थी? अरुणा आसफ अली, सरोजनी नायडू, विजयालक्ष्मी पंडित या फिर इनमें से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं है। Indian women from Parda to modernity ये 1 दिसंबर 1976 को प्रकाशित हुई थी और इसको लिखा था बलराम नंदा ने। किसने? बलराम नंदा ने। टेंथ क्वेश्चन में दो लिस्ट दी गई हैं, एक तरफ कढ़ाई है और उससे संबंधित राज्य हैं, उनके अनुसार उत्तर देना है। कढ़ाई में देखिए कांथा है, धारनिया है, गोटा है और शामिलामी है। इससे संबंधित राज्य में राजस्थान, उड़ीसा, मणिपुर और गुजरात है। देखिए जो कांथा है ये है पश्चिम बंगाल और उड़ीसा की, तो कांथा का हो जाएगा उड़ीसा। धारनिया है गुजरात की, गोटा है राजस्थान का और शामिलामी जो कढ़ाई है वो है मणिपुर की। यहाँ पर आंसर राइट होगा two four one three, option A right होगा। इलेवेंथ क्वेश्चन है, लार ग्रंथियों तथा अग्न्याशय द्वारा कौन सा एंजाइम स्रावित किया जाता है जो कि भोजन में मंड के जल अपघटन से ग्लूकोज का उत्पादन करता है? देखिए ये क्वेश्चन अगर इंग्लिश में पढ़ेंगे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। Which enzyme is secreted by the salivary glands and pancreas which produces glucose by the hydrolysis of starch in food? Maltose, amylase, lipase या फिर नन ऑफ these. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एमाइलेज। ये जो एमाइलेज नामक एंजाइम है ये सलाइवरी ग्लैंड और पैंक्रियाज इनके द्वारा सिक्रीट किया जाता है। ये स्टार्च का हाइड्रोलिसिस करके ग्लूकोज प्रोड्यूस करता है। तो एमाइलेज याद रखना है इसमें। ये किससे सिक्रीट होता है ये ज़रूर याद रखिएगा, पैंक्रियाज और सलाइवरी ग्लैंड से। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, 1867 में निम्नलिखित में से किसने धन की निकासी के सिद्धांत को सामने रखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि ब्रिटेन भारत को पूरी तरह से खत्म कर रहा है? व्योमेश चंद्र बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी। इन्होंने 1867 में ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी दी थी, इनको याद रखना है। थर्टीन्थ क्वेश्चन है, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के बारे में बताना है, कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। इस अधिनियम ने बंगाल, उत्तर पश्चिमी प्रांतों और पंजाब के लिए नई विधान परिषदों की स्थापना का भी प्रावधान किया। सेकंड स्टेटमेंट है, नई विधान परिषदों की स्थापना क्रमशः अठारह सौ बासठ, अठारह सौ छियासी और अठारह सौ सत्तानबे में हुई थी। इसका राइट आंसर बताना है, यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है और ऑप्शन सी राइट हो जाएगा।
फोर्टीन क्वेश्चन है, अठारह सौ पचासी में गठित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सभी संस्थापकों में लगभग कितने संस्थापक पत्रकार थे? One fifth, one third, one fourth या फिर वन सिक्स। और इसका राइट आंसर है option B, one third. Fifteenth question है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर देखिए कुछ विश्वविद्यालय दिए गए हैं और उनका लोकेशन पूछा गया है, जैसे कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय इटावा में, नेक्स्ट है मैथिली शरण गुप्त बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी में, राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या में और महात्मा ज्योतिबा फूले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये इनकरेक्ट दिया गया है। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय इटावा में नहीं मेरठ में है। इसका एस्टैब्लिशमेंट ईयर याद करिए 1965 है और कहाँ पर है? मेरठ में। कहाँ पर है? मेरठ। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, घाघरा का युद्ध निम्नलिखित में से किस राज्य में लड़ा गया था? बंगाल, पंजाब, हरियाणा या फिर बिहार? और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, बिहार में। घाघरा का युद्ध तो पहले याद कर लीजिए किसके किसके बीच में हुआ। ये हुआ था पंद्रह सौ उनतीस में। कब हुआ? पंद्रह सौ उनतीस में। बाबर और अफगानों के बीच हुआ था, ठीक है। बाबर और अफगानों के बीच ये युद्ध होता है पंद्रह सौ उनतीस में बिहार राज्य में। तो आपको बाबर द्वारा लड़े गए जितने भी अभियान है मैं शॉर्ट्स में कंप्लीट करा चुकी हूँ, डे वाइज सीरीज़ में भी हो चुका है। जिन्होंने भी नहीं देखा है वो क्लास ज़रूर देखिए और इनके द्वारा जितने भी युद्ध हैं वो सारे युद्ध का ईयर और किसके किसके बीच हुआ ये ज़रूर याद कर लीजिएगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। दो लिस्ट दी गई हैं, एक तरफ समाचार पत्र हैं और उनके संपादक हैं, इनको आपस में मैच करना है, जैसे कि Sudharak, Voice of India, Indian Sociologist और गदर। इसमें संपादक या एडिटर्स दिए गए हैं दादा भाई नौरोजी, श्यामजी कृष्ण वर्मा, गोपाल गणेश आगरकर और लाला हरदयाल। इसका राइट आंसर देखिए, सुधारक के हैं Gopal Ganesh Agarkar, option three. Voice of India के एडिटर हैं दादा भाई नौरोजी, इंडियन सोशियोलॉजिस्ट के हैं श्यामजी कृष्ण वर्मा और गदर के हैं Lala Hardayal. Option C right हो जाएगा three one two four. Eighteenth question है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। इसमें वर्नाकुलर प्रेस एक्ट दिया गया है, इल्बर्ट बिल विवाद है, डूरंड आयोग की स्थापना है और तिब्बत के लिए यंग हस्बैंड मिशन है। इसकी डेट याद होगी तभी आप इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगा पाएंगे। तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है 1878 में। इल्बर्ट बिल विवाद, इसकी डेट याद रखिए 1883 टू 84। ओके, डूरंड आयोग की स्थापना होती है 1893 में और तिब्बत के लिए यंग हस्बैंड मिशन आता है 1904 में। अब इनको अरेंज कर लीजिए तो हो जाएगा वन टू थ्री फोर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B one two three four.
नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? भारत में प्रमुख बौद्ध तीर्थ स्थल दिए गए हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़ में सिरपुर दिया गया है, फिर कर्नाटक में वज्रगिरी, मध्य प्रदेश में भरहुत और उत्तर प्रदेश में दिया गया है कुशीनगर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। वज्रगिरी कर्नाटक में नहीं है, ये कहाँ है? उड़ीसा में है, इसलिए ऑप्शन सी राइट होगा। बीसवां प्रश्न देखिए,
मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस विटामिन का निर्माण नहीं होता है? Vitamin K, vitamin B twelve, vitamin D या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। देखिए ह्यूमन बॉडी में विटामिन की सिंथेसिस बॉडी में नहीं होती, लेकिन कुछ एक्सेप्शन है इसमें। Vitamin K, vitamin B twelve और विटामिन डी ये बॉडी में ही सिंथेसाइज होते हैं, ठीक है। तो इसके सोर्सेज भी हैं बट बॉडी में सिंथेसाइज भी होते हैं, बनते भी इनका निर्माण होता है, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट है, क्योंकि विटामिन के, विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन डी ये तीनों ही बॉडी में सिंथेसाइज हो जाते हैं। अब आप लोग कमेंट करके मुझे इसके साइंटिफिक नेम बताएंगे। इक्कीसवां प्रश्न है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? त्रिपुरा, असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, त्रिपुरा से। कई बार याद करा चुकी हूँ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से हैं? गुजरात है, राजस्थान है, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो जितने भी नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट हैं या फिर सेवन सिस्टर्स में से सिर्फ त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। इसके अलावा कोई भी स्टेट आपको दिए होंगे वहां पर नहीं गुजरती है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न है, चौदह सौ सत्तासी ईस्वी में बार्थोलोम्यू डियाज अफ्रीका के दक्षिणी सिरे पर पहुंच गया था, तब उस स्थान को कैप ऑफ गुड होप कहा गया था। वह किस देश के नाविक थे? डच थे, जर्मन थे, पुर्तगाली थे या इतालवी थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये पुर्तगाली नाविक थे, बार्थोलोम्यू डियाज।
तेईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार न्यूनतम वन क्षेत्र के मामले में तीन जिलों में से नहीं है? भदोही, मऊ, मैनपुरी या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि न्यूनतम वनावरण के क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन जिले हैं भदोही, फिर है मऊ और उसके बाद है मैनपुरी। तो ये सीरियल से आपको दिए गए हैं, तीनों ही शामिल हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन दिया गया 1967 में, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम 1965 में, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन दिया गया है 1949 में और दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र संघ दिया गया है 1969 में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये इनकरेक्ट दिया गया है। Association of South East Asian Nation ये दिया गया है 1969 और इसका एस्टेब्लिशमेंट होता है 1967 में, यही आपको गलत दिया गया ऑप्शन डी। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह या फिर आंदोलन अठारह सौ सत्तावन के बाद हुआ था? अहोम विद्रोह, खासी विद्रोह, सिंगफोस का विद्रोह, जेलियांगरांग आंदोलन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ये जो जेलियांगरांग आंदोलन है ये 1920 के दशक में हुआ था मणिपुर में। इसके अलावा अहोम विद्रोह याद कीजिए, ये 1828 से 1833 के बीच होता है। अहोम मैं सारे ही याद करा चुकी हूँ वैसे तो, पर फिर भी बता दे रही हूँ, ये असम में होता है। खासी होता है 1830 में, और ये जो सिंह फौज का विद्रोह है ये भी 1830 में होता है असम में, तो सेम ही है। और जेलियांगरांग होता है अठारह सौ सत्तावन के बाद 1920 के दशक में मणिपुर में। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस आज के सेट में हम लोगों ने सॉल्व किया। आई होप आपको समझ में आए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। और ऐसे ही और क्वेश्चन के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।